दोस्तों, आज हम शेयर कर रहे हैं दिवाली की बची हुई खील से झटपट बनने वाली बिल्कुल नए नाश्ते की रेसिपी। बहुत आसान सिंपल सी रेसिपी है, एकदम कुरकुरी बनती है और ये बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए सबसे पहले एक बाउल में हमने ली है दो कप खील। खील को हम अच्छे से साफ़ कर लेंगे। जैसे इनमें धान वगैरह होता है उसे निकाल लीजिएगा, क्योंकि मुंह में आने पर ये चुभते हैं। और साफ़ करने के बाद इसमें डेढ़ से दो कप पानी डालिए और इनको दो से तीन मिनट फूलने के लिए छोड़ दीजिए। और दो मिनट बाद देखिए ये अच्छे से फूल गए हैं। तो इनको हम मुट्ठी में लेंगे और इनका पानी निचोड़ लेंगे और इनको एक प्लेट में रखते जाएंगे। इस तरह से इनके अंदर जो डस्ट वगैरह होता है ना, वो भी निकल जाता है और ये सॉफ्ट हो जाते हैं। तो इनको हमने पानी से छान लिया है। अब एक मिक्सर जार लेंगे, इसके अंदर हम ये भिगोए हुए खील डाल देंगे। साथ में डालेंगे एक कच्चा आलू। यहाँ पर मैंने एक मीडियम साइज़ के कच्चे आलू को छोटे टुकड़ों में काटने के बाद धुलकर ले ली है। एक हरी मिर्च डालेंगे और इनको पीस लेंगे। इस पेस्ट को मैंने बाउल में निकाल ली है। अब इसके अंदर हम डाल रहे हैं आधा कप बारीक कटा हुआ हरा धनिया, एक बारीक कटा हुआ प्याज, तीन बारीक कटी हुई मैंने हरी मिर्च ली है, क्योंकि लाल मिर्च का इस्तेमाल हम इसमें नहीं कर रहे हैं। बच्चों के लिए बना रहे हो तो हरी मिर्च थोड़ा कम कर दीजिएगा। एक चम्मच मैंने कद्दूकस किया हुआ अदरक डाला है, एक छोटा चम्मच जीरा डालेंगे, आधा छोटा चम्मच काली मिर्च पाउडर और एक छोटा चम्मच नमक। अब दो बड़ा चम्मच हम इसके अंदर बेसन डाल रहे हैं। इसकी जगह आप चावल का आटा या कॉर्नफ्लोर भी ले सकते हैं। इससे नाश्ते में बाइंडिंग आ जाती है और नाश्ता हमारा बहुत ज़्यादा ऑयली नहीं होता है। बिना बेकिंग सोडा वगैरह के भी अंदर से सॉफ्ट व जालीदार बनता है और बाहर से क्रिस्पी। तो इनको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और मिलाने के बाद हम इनको दो से तीन मिनट तक फेंट लेंगे और इनका एक पकौड़े के बैटर जितना गाढ़ा बैटर बनाकर तैयार कर लेंगे। पतला हो रहा हो तो थोड़ा सा बेसन डाल दीजिएगा और इस तरह से बैटर बनाकर तैयार कर लीजिएगा। अब चलिए नाश्ता बनाने के लिए हमने कढ़ाई में तेल गरम कर लिया है। इसके अंदर हम इस तरह से छोटी-छोटी बड़ियाँ तोड़ लेंगे और अभी गैस का फ्लेम हाई रखेंगे, क्योंकि लो फ्लेम पर ये ऑयली हो जाएंगे और तेल में फैलने लगेंगे। जैसे ही हम इसे डालते हैं ना, ढेर सारा झाग होने लगता है। तो डालने के बाद जब झाग थोड़ा कम हो जाए और ये तेल में तैरकर ऊपर आ जाए, तब हम इनको पलटे से पलट लेंगे और गैस का फ्लेम मीडियम करके इनको उलटते पलटते हुए गोल्डन होने तक फ्राई कर लेंगे। एक बराबर इनके ऊपर कलर आए तो इनको उलटते पलटते रहिएगा।
और देखिए, इनको फ्राई करने में पाँच से छः मिनट का समय लगा है। इनका कलर सुनहरा हो गया है और ये क्रिस्पी हो गए हैं। तो अब हम इनको तेल से निकाल लेंगे। इस तरह से हमने बाकी बचे पकौड़ियों को भी फ्राई कर लिया है। आवाज़ से ही आपको पता चल रहा होगा कि ये कितने क्रिस्पी बने हैं। इनको आप फ्राई मिर्चों के साथ सर्व करिए या केचप के साथ। ये पकौड़ियाँ बहुत ज़्यादा ऑयली नहीं होती हैं, कम सामान में झटपट बन जाती हैं। दिवाली की खील अक्सर बच जाती है क्योंकि ऐसे सभी उसे खाना पसंद नहीं करते हैं, तो आप इस तरह से बना लीजिए, सभी बहुत पसंद से खाएंगे। बनाने के बाद रेसिपी कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा। अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। धन्यवाद।